Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात कर रहे हैं हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 25 January 2023। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि किस कंपनी ने भारत में गर्ल्स फॉर टेक स्टेम शिक्षा कार्यक्रम के दूसरे चरण की घोषणा की। करेक्ट आंसर था मास्टर कार्ड। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था, एक दुर्लभ नारंगी रंग का चमगादड़ किस राज्य में देखा गया? करेक्ट आंसर था छत्तीसगढ़। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन किस शहर में बन रहा है? करेक्ट आंसर है पुणे। डिटेल्स देख लो। तो पुणे मेट्रो अगले महीने तक शहर में देश के सबसे गहरे भूमिगत मेट्रो स्टेशन पर काम पूरा करने और मार्च के अंत तक इसे चालू करने के लिए तैयार है। सिविल कोर्ट इंटरचेंज स्टेशन 33.1 मीटर गहरा यानी 108.59 फीट है और यह देश का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन होगा। स्टेशन की छत 95 फीट की ऊंचाई पर होने और भूमिगत स्टेशन के फर्श पर पड़ने वाली सूरज की प्राकृतिक रोशनी की भी खासियत है। पिंपरी चिंचवाड़ से स्वारगेट मार्ग के लिए एक भूमिगत स्टेशन के साथ इंटरचेंज स्टेशन और उसकी संरचना में वनाज से रामवाड़ी मार्ग पर एक अन्य एलिवेटेड स्टेशन को आगे हिंजेवाड़ी से शिवाजी नगर तक तीसरी लाइन से जोड़ा जाएगा। बात करें यहाँ पर महाराष्ट्र की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है Ajanta Ellora caves, Elephanta caves, Victorian Gothic and Art Deco ensembles, Mumbai. National park में आता है Sanjay Gandhi national park, Gugamal national park, Tadoba national park. Maharashtra की कैपिटल है मुंबई, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी, चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे। नेक्स्ट देखो, नौसेना की गणतंत्र दिवस झांकी की थीम क्या है? करेक्ट आंसर है नारी शक्ति। डिटेल्स देख लो। तो नारी शक्ति इस साल की नौसेना की गणतंत्र दिवस झांकी की थीम होगी। ना केवल झांकी के सामने एक डॉर्नियर विमान की एक महिला एयर क्रू को उड़ाती हुई दिखाई देगी, बल्कि लेफ्टिनेंट कमांडर दिशा अमृत को इसकी परेड टुकड़ी की कमान सौंपी गई है। अमृत एक नौसेना हवाई संचालन अधिकारी 144 नाविकों के दल का नेतृत्व करेंगी और उनकी सहायता एक अन्य महिला अधिकारी सब लेफ्टिनेंट वली मीना एस द्वारा की जाएगी, जो तीन प्लाटून कमांडरों में से एक हैं।
झांकी में नौसेना की थीम को दर्शाया गया है, जो कॉम्बैट रेडी, क्रेडिबल, कोहेसिव और फ्यूचर प्रूफ के आसपास संरचित है। वाइस एडमिरल सूरज बेरी ने कहा कि भारतीय नौसेना गणतंत्र दिवस परेड में अपनी मेक इन इंडिया पहल, समुद्र में नारी शक्ति की तैनाती, नए नौसैनिक ध्वज और अपनी झांकी में एक गीत का प्रदर्शन करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश में खेल के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर का विस्तार किया? करेक्ट आंसर है मालदीव। डिटेल्स देख लो। तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मालदीव में खेल के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर की रियायती ऋण सुविधा प्रदान की है। यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रमुख परियोजनाओं जैसे फिट इंडिया और खेलो इंडिया को नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के दायरे में लाने के लिए नई दिल्ली के प्रयासों का एक हिस्सा है। विदेश मंत्री एस जयशंकर भारत के प्रमुख समुद्री पड़ोसी के साथ द्विपक्षीय संबंधों का विस्तार करने के लिए मालदीव की यात्रा पर हैं। बात करें यहाँ पर मालदीव्स की, तो इसकी कैपिटल है माले, करेंसी मालदीवियन रुफिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीनतम रिपोर्ट ग्लोबल 500 2023 के अनुसार किस कंपनी को भारत में सबसे मजबूत ब्रांड के रूप में स्थान दिया गया है? करेक्ट आंसर है रिलायंस जियो। डिटेल्स देख लो। तो ब्रांड फाइनेंस द्वारा प्रकाशित नवीनतम रिपोर्ट ग्लोबल 500 2023 के अनुसार रिलायंस जियो को भारत में सबसे मजबूत ब्रांड के रूप में स्थान दिया गया है और दुनिया के सबसे मजबूत ब्रांडों में नौवें स्थान पर रखा गया है। ईवाई, कोका कोला, असेंचर और पॉर्श जैसे ब्रांडों से आगे और गूगल, यूट्यूब, डेलॉइट और इंस्टाग्राम की पसंद के बाद जियो को दुनिया के सबसे मजबूत ब्रांडों में नौवें स्थान पर रखा गया। ब्रांड फाइनेंस लिस्टिंग के अनुसार 90.2 के ब्रांड स्ट्रेंथ इंडेक्स के अनुसार जियो दुनिया के सबसे मजबूत 25 ब्रांडों में भारत का एकमात्र ब्रांड है। ब्रांड फाइनेंस का मुख्यालय लंदन में है। ब्रांड फाइनेंस एक ब्रांड स्ट्रेंथ इंडेक्स को अनिवार्य रूप से ब्रांड वैल्यू चेन के तीन प्रमुख स्तंभों अर्थात ब्रांड इनपुट, ब्रांड इक्विटी और ब्रांड प्रदर्शन के बीच एक संशोधित संतुलित स्कोर बोर्ड विभाजन के रूप में परिभाषित करता है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में किस प्रसिद्ध कंपनी के सह संस्थापक और सीईओ रीड हेस्टिंग ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? करेक्ट आंसर है नेटफ्लिक्स। डिटेल्स देख लो। तो लंबे समय के साथी और सह सीईओ टेड सैंडोस और मुख्य परिचालन अधिकारी ग्रेग पीटर्स को चाबियां हस्तांतरित करने के लिए नेटफ्लिक्स इंक के सह संस्थापक और सीईओ रीड हेस्टिंग्स ने कंपनी के मुख्य कार्यकारी के रूप में अपने पद से इस्तीफा दे दिया। वह अब भी अध्यक्ष पद पर बने रहेंगे। हेस्टिंग्स ने 1997 में नेटफ्लिक्स की सह स्थापना की। सांडोस को जुलाई 2020 में हेस्टिंग्स के साथ सह सीईओ के रूप में पदोन्नत किया गया था। उसी समय पीटर्स को उनकी सीओओ भूमिका के लिए नियुक्त किया गया था। यह उन्हें तस्वीर में देख लीजिए।
नेक्स्ट देखो, किस बीमा कंपनी ने जीवन आजाद योजना शुरू की है? करेक्ट आंसर है भारतीय जीवन बीमा निगम। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय जीवन बीमा निगम ने एलआईसी जीवन आजाद योजना शुरू की है। एलआईसी जीवन आजाद एक सीमित अवधि की भुगतान बंदोबस्ती योजना है जो पॉलिसी अवधि के दौरान बीमित व्यक्ति की दुर्भाग्यपूर्ण मृत्यु के मामले में परिवार को वित्तीय सहायता प्रदान करती है। योजना ऋण सुविधा के माध्यम से तरलता की आवश्यकता का भी ध्यान रखती है। यह परिपक्वता की तिथि पर जीवित बीमित व्यक्ति को एक गारंटीकृत एक मुश्त राशि भी प्रदान करता है। योजना के तहत न्यूनतम मूल बीमा राशि दो लाख रुपए है और अधिकतम मूल बीमा राशि पांच लाख रुपए है। पॉलिसी पंद्रह से बीस साल की अवधि के लिए ली जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक्सरसाइज साइक्लोन भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त अभ्यास है? करेक्ट आंसर है मिस्र यानी इजिप्ट। डिटेल्स देख लो। तो भारत और मिस्र सेना के विशेष बलों के बीच पहला संयुक्त अभ्यास एक्सरसाइज साइक्लोन वन चौदह जनवरी को राजस्थान के जैसलमेर में शुरू हुआ। रक्षा मंत्रालय ने कहा साइक्लोन वन अपनी तरह का पहला अभ्यास है जो दोनों देशों के विशेष बलों को एक साझा मंच पर लाता है। चौदह दिनों तक चलने वाला यह अभ्यास जो राजस्थान के रेगिस्तान में किया जा रहा है, दोनों टुकड़ियों को विशेष बलों के कौशल जैसे कि स्निपिंग, कॉम्बैट फ्री फॉल, टोही, निगरानी और लक्ष्य पदनाम, हथियारों, उपकरणों के बारे में जानकारी साझा करने, नवाचार, रणनीति, तकनीक और प्रक्रियाओं को आगे बढ़ाने के लिए संलग्न करता है। नेक्स्ट देखो, एनएससीएस स्नूकर ओपन 2023 किसने जीता? करेक्ट आंसर है लक्ष्मण रावत। डिटेल्स देख लो। तो पेट्रोलियम स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड के लक्ष्मण रावत ने आदित्य मेहता के खिलाफ एनएससीए स्नूकर ओपन 2023 जीता। लक्ष्मण रावत को तीन लाख रुपए का नकद पुरस्कार मिला, जबकि आदित्य मेहता को डेढ़ लाख रुपए मिले। निपुण इंडियन ऑयल क्यूइस्ट रावत और मेहता के बीच हुए शिखर मुकाबले में उच्च गुणवत्ता वाला सकारात्मक खेल देखा गया, क्योंकि दोनों आक्रामक थे और अपने शॉट्स के लिए गए थे। इससे पहले लक्ष्मण रावत ने अखिल भारतीय स्नूकर ओपन के अंतिम संस्करण में फाइनल में सौरभ कोठारी से हारकर उप विजेता का खिताब जीता था। यह जीत लक्ष्मण रावत का दो से तीन साल बाद पहला बड़ा खिताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केनरा बैंक रूसी जेवी यानी जॉइंट वेंचर में अपनी हिस्सेदारी किस बैंक को 114 करोड़ रुपए में बेचने की योजना बना रहा है? करेक्ट आंसर है भारतीय स्टेट बैंक।
डिटेल्स देख लो। तो केनरा बैंक ने रूसी संयुक्त उद्यम कमर्शियल इंडो बैंक एलएलसी यानी सीआईबीएल में अपनी हिस्सेदारी अन्य उद्यम भागीदार भारतीय स्टेट बैंक को लगभग 114 करोड़ रुपए में बेचने की योजना बनाई है। सीआईबीएल 2003 में निगमित एसबीआई 60% और केनरा बैंक 40% के बीच रूस में एक संयुक्त उद्यम है। शेयर बिक्री समझौते के आधार पर और रूस के सेंट्रल बैंक की सहमति के साथ केनरा बैंक द्वारा रखे गए पूरे शेयर 30 नवंबर 2022 को एसबीआई को हस्तांतरित कर दिए गए। बेंगलुरु मुख्यालय वाले सार्वजनिक क्षेत्र ने एक नियामक फाइलिंग में कहा, हालांकि पार्टियों द्वारा सहमत यूएसडी में विचार यानी 14.67 मिलियन डॉलर समतुल्य अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है, बैंक ने कहा है। लेन देन मार्च अंत 2023 पर या उससे पहले पूरा होने की उम्मीद है। लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन के लिए, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस यानी इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है 24 जनवरी। डिटेल्स देख लो। तो हर साल 24 जनवरी को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। यूनेस्को की महानिदेशक ऑड्रे अजोले ने 2023 अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस को अफगान लड़कियों और महिलाओं को समर्पित करने का निर्णय लिया है। संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम के अवसर पर यूनेस्को ने शिक्षा के मौलिक अधिकार को तुरंत बहाल करने के अपने आह्वान को नवीनीकृत किया। वर्तमान में 2.5 मिलियन यानी 80% स्कूल आयु वाली अफगान लड़कियां और युवा महिलाएं स्कूल से बाहर हैं, जिनमें से 1.2 मिलियन को वास्तविक अधिकारियों के निर्णय के बाद माध्यमिक विद्यालयों और विश्वविद्यालयों में प्रवेश से वंचित कर दिया गया था। अगस्त 2021 से यूनेस्को ने चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में शिक्षा की निरंतरता का समर्थन करने के लिए अपने हस्तक्षेपों को अनुकूलित किया है। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो इंडिया का डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन पुणे में बन रहा है। नेवी के रिपब्लिक डे टैब्लू की थीम है नारी शक्ति। इंडिया ने मालदीव्स में खेल के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर का विस्तार किया। ग्लोबल 500 2023 रिपोर्ट के अनुसार इंडिया में स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड है रिलायंस जियो। नेटफ्लिक्स के को फाउंडर और सीईओ रीड हेस्टिंग्स ने रिजाइन कर दिया है। जीवन आजाद प्लान को लॉन्च किया एलआईसी ने। एक्सरसाइज साइक्लोन इंडिया और इजिप्ट के बीच एक जॉइंट एक्सरसाइज है। एनएससीआई स्नूकर ओपन 2023 जीता लक्ष्मण रावत ने। केनरा बैंक ने प्लान किया है कि वे अपने रशियन जॉइंट वेंचर स्टेक को सेल ऑफ करेगा to State Bank of India और इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन 24 जनवरी को मनाया जाता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में किस भारतीय को विश्व स्तर पर नंबर दो पर रखा गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, किस बैंक ने ग्राहकों को सावधि जमा यानी एफडी के बदले क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see in my next session.